Hello hello everyone, very welcome. So guys, UGC NET exam paper first की हम प्रिपरेशन कर रहे हैं और अभी हमारा चल रहा है टीचिंग एप्टीट्यूड यानी कि शिक्षण अभिक्षमता। देखिए गाइस, इससे पहले हमने फोर क्लास कंप्लीट कर लिया है। जिन लोगों ने अभी तक क्लास को नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दिया है और प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है, आप वहां से प्लेलिस्ट से सारी क्लास को देख सकते हैं। सो गाइस, आज हमारी फाइव क्लास है। देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड अभी हमारा चल रहा है, टीचिंग एप्टीट्यूड यानी कि शिक्षण अभिक्षमता। और देर ना करते हुए जल्दी से क्लास को स्टार्ट करते हैं। गाइस देखिए, इस क्लास की पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगी? टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी। देखिए डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन पर, आप वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। सो गाइस देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में व्यक्तिगत विभिन्नता आज हम पढ़ेंगे। इससे पहले हमने व्यक्तिगत विभिन्नता पढ़ी है, व्यक्तिगत विभिन्नता का प्रकार पढ़ा है, उसकी विधियां पढ़ी हैं। ठीक है, अब पढ़ेंगे हम शिक्षा के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में व्यक्तिगत विभिन्नता यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में व्यक्तिगत भिन्नता क्या क्या है। तो देखिए, व्यक्तिगत विभिन्नता का ज्ञान, व्यक्तिगत विभिन्नता का ज्ञान शिक्षकों एवं विद्यालय प्रबंधकों को कक्षा के वर्गीकरण में सहायता प्रदान करता है। देखिए, जो व्यक्तिगत भिन्नता का ज्ञान यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नता का ज्ञान जो टीचर्स होते हैं, देखिए शिक्षकों और विद्यालय, जो विद्यालय के जो प्रबंधक होते हैं यानी कि जो स्कूल का जो मैनेजमेंट देखते हैं उनको प्रबंधक कहा जाता है। ठीक है, विद्यालय प्रबंधकों को कक्षा के वर्गीकरण यानी कि क्लास को डिवाइड करने में, क्लास कक्षा के वर्गीकरण में सहायता प्रदान करता है, यानी कि क्लास का क्लास को डिवाइड करने में हेल्प उन्हें प्रदान करता है, हेल्प उन्हें मिलती है। ठीक है, व्यक्तिगत भिन्नता का ज्ञान शिक्षकों और विद्यालय विद्यालय प्रबंधकों को कक्षा के वर्गीकरण में सहायता प्रदान करता है। अब देखिए व्यक्तिगत विभिन्नता, व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत व्यक्तिगत शिक्षण पर जोर डालता है। ठीक है, जो व्यक्तिगत विभिन्नता होता है, व्यक्तिगत भिन्नता होता है, व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत होता है, वो व्यक्तिगत शिक्षण पर क्या करता है, जोर डालता है। देखिए, जो भी बहुत सारे बच्चे एक समान नहीं होते हैं, सब सभी सभी में अलग अलग विभिन्नताएं होती हैं, सभी में अलग अलग भिन्नता होती है। ठीक है, और जो भी बच्चा होता है उन पे जो पढ़ाई का होता है यानी कि जो शिक्षण का शिक्षण पर जोर डालता है, उनका जो व्यक्तिगत होता है, जो व्यक्तिगत बालक होता है, जो बालक होता है उसका व्यक्तिगत जोर किस पे होता है, शिक्षण पर होता है।
आप हैं, आपका जोर किस पे है? UGC NET पे, यानी कि UGC NET के Syllabus पे है, आपने जल्दी से Syllabus को कवर करना है। ठीक है, तो व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत व्यक्तिगत शिक्षण पर जोर डालता है। कोई भी व्यक्ति है उसका सिद्धांत है क्या है? शिक्षण पर जोर डालता है, ये उसका क्या है? व्यक्तिगत मैटर है। ठीक है, आप UGC NET के लिए पढ़ रहे हैं तो ये आपका व्यक्तिगत मैटर है कि आपको इस पे पढ़ना है, UGC NET के लिए Syllabus को कवर करना है, तो ये आपका व्यक्तिगत मैटर है। ठीक है, तो शिक्षण पर जोर डालता है। इसके अनुसार बालकों की आवश्यकताओं को बालकों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर उसकी शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। यहाँ पर आपको पढ़ाया जा रहा है तो देखिए आपकी जो आवश्यकता है Syllabus से रिलेटेड जो भी कंटेंट है कंटेंट है जो भी मटेरियल है, ठीक है, टीचिंग एप्टीट्यूड से लेकर जो भी कंटेंट है आपको यहाँ पर उसकी व्यवस्था की जा रही है। ठीक है, तो शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। आपको रेगुलर क्लास मिल रही है, आपको पीडीएफ प्रोवाइड की जा रही है टेलीग्राम पर, तो आपके अनुसार ही यहाँ सब कुछ किया जा रहा है। ठीक है, इसके अनुसार बालकों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर उसकी शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। आपको टेलीग्राम पर यहाँ पर पीडीएफ भी मिल रही है और क्लासेस भी मिल रही है, ताकि आपको कोई भी समस्या का सामना नहीं करना पड़े। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ, ताकि उसका सर्वांगीण विकास हो सके। ये किसकी बात कर रहा है? स्कूल की बात कर रहा है, विद्यालय की बात कर रहा है। और किसकी बात कर रहा है? शिक्षा की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? शिक्षा की बात कर रहा है। तो व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत व्यक्तिगत शिक्षण पर जोर डालता है। क्या डालता है? जोर डालता है। इसके अनुसार बालकों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर, देखिए टीचर्स स्कूल्स में या विद्यालय में जो भी पढ़ाते हैं बालकों, यानी कि आप सभी जो भी विद्यार्थी वहां पे रहते हैं, स्टूडेंट्स रहते हैं, उन सभी को ध्यान में रखकर, उनकी आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर वहां पर व्यवस्था की जाती है। क्या की जाती है? व्यवस्था की जाती है। ठीक है, ताकि क्या हो, जो विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनका वहां पर क्या हो, सर्वांगीण विकास हो सके, यानी कि मानसिक, शारीरिक, संवेगात्मक विकास हो सके। ठीक है, अब है शिक्षण को प्रभावित करने वाले कारक तत्व। देखिए मैं यहाँ पर जो भी चीजें बार बार रिपीट करता हूँ तो मैं इसलिए करता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, आपको कहीं पर कोई भी समस्या ना हो, इसीलिए मैं बार बार यहाँ पर क्या करता हूँ, रिपीट करता हूँ। ठीक है, आप यहाँ पर आए हो तो अपना दिमाग यहाँ पर रखिए। देखिए लेक्चर्स को अच्छे से सुनिए और जब आप पढ़ेंगे ना, जब भी आप नोट्स को पढ़ेंगे तो आपको हर चीज़ें झट से याद आ जाएंगी। जब भी आप प्रीवियस क्वेश्चन पेपर या एमसीक्यूज करेंगे तो आपको, जब भी आप क्वेश्चन देखेंगे तो झट से आप क्वेश्चन को कर लेंगे, अच्छे से क्वेश्चन को डील करेंगे। और ये सब तभी कर पाएंगे जब आप अच्छे से सुनेंगे, समझेंगे। ठीक है, अब है शिक्षण को प्रभावित करने वाले कारक और तत्व। तो देखिए शिक्षण को प्रभावित करने वाले शिक्षण को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, करने वाले जो कारक हैं वो कौन कौन से हैं। सबसे पहले है शिक्षण कौशल।
देखिए जो टीचर है, देखिए शिक्षा जन्मजात से भी ग्रहण किया जाता है, जन्मजात से भी शिक्षण ग्रहण किया ग्रहण किया जाता है, लेकिन जो कौशल होता है इसके लिए ज्ञान अर्जित करना पड़ता है, तभी एक टीचर्स का कौशल डेवलप होता है, तभी वह अपने स्किल को डेवलप करता है, अपने कौशल का विकास करता है जब वह ज्ञान अर्जित करता है। ठीक है, तभी वह क्या करेगा, तभी शिक्षण क्या, देखो जो टीचर्स है वो क्या करेगा, शिक्षक क्या करेगा, अपने शिक्षण को प्रभावी तरीके से पढ़ा पाएगा, यानी कि प्रभावी ढंग से पढ़ा पाएगा यदि शिक्षण में कौशल है, स्किल है। ठीक है, स्किल है, कौशल है, पढ़ाने का कौशल है, तभी वह प्रभावी तरीके से पढ़ा पाएगा। दूसरा देखिए शिक्षण में, देखिए शिक्षण में कौशल होने के साथ साथ क्या क्या होना चाहिए। यदि अच्छा कौशल है, किसी टीचर्स में अच्छा कौशल है, तो पढ़ाने के साथ साथ, शिक्षा देने के साथ साथ क्या करता है, प्रश्न पूछता है। क्या करता है, प्रश्न पूछता है, व्याख्या देता है, आपका टेस्ट लेता है, जो विद्यार्थी को, स्टूडेंट्स को जो समस्या होता है उनका समाधान करता है, जिसे क्या कहा जाता है, निदान कहा जाता है। क्या कहा जाता है, निदान। समस्या का समाधान करता है और कक्षा को यानी कि शिक्षण को और भी प्रभावी तरीके से पढ़ाता है। ठीक है, शैक्षणिक योग्यता का होना बहुत जरूरी है। किसी भी टीचर्स में, कोई भी शिक्षक है, उसमें शैक्षिक योग्यता, शैक्षणिक योग्यता का होना बहुत जरूरी है। क्या होना चाहिए, क्या क्या योग्यता होनी चाहिए किसी टीचर्स में, या तो बीएड होना चाहिए, सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए और नेट क्वालिफाई होने, होना चाहिए। यदि किसी टीचर्स में, किसी भी शिक्षक में योग्यता नहीं होगी तो उसका शिक्षण प्रभावी नहीं होगा। ठीक है, इसीलिए बीएड, सीटीएट और नेट सरकार ने शैक्षणिक योग्यता निर्धारित की हुई है। इसीलिए यदि बीएड किया हुआ है, सीटीएट क्वालिफाई है, नेट क्वालिफाई है, तो क्या होगा, शैक्षणिक योग्यता अच्छे से होगी, बहुत ही अच्छे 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 और प्रभावी ढंग से पढ़ाएगा, बहुत ही अच्छे से प्रभावी ढंग से पढ़वाए पढ़ाएगा। ठीक है, तो शैक्षणिक योग्यता का होना बहुत जरूरी है। अब है विषय वस्तु की विशेषज्ञता। विशेषज्ञता देखिए, किसी भी टीचर्स को, किसी भी शिक्षक को अपने विषय में, कहते हैं ना इंग्लिश में एक वर्ड है स्पेशलाइजेशन, अपने सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन होना बहुत जरूरी है। देखिए टीचर्स, देखिए जिस टीचर्स का, जिस शिक्षक का, जिस शिक्षक का अपने विषय में अच्छा अच्छी कमांड है, विशेषज्ञता है, स्पेशलाइजेशन है, वह क्या करता है, स्टूडेंट के सारे सवालों का जवाब देता है। ठीक है, उसके विषय से संबंधित स्टूडेंट्स कोई भी सवाल पूछता है, कुछ भी जिज्ञासा होती है विद्यार्थी की, हर किसी विद्यार्थी की अपनी जिज्ञासा होती है क्लास में, तो वो क्या करता है, पूछता है। तो विषय वस्तु की विशेषज्ञता होना बहुत जरूरी है। और टीचर्स क्या करता है, शिक्षक क्या करता है, विद्यार्थी की जिज्ञासा को शांत करता है, विद्यार्थी के सारे सवालों का क्या करता है, जवाब देता है। क्या करता है, जवाब देता है। तो विषय वस्तु की विशेषज्ञता का होना बहुत जरूरी है। ठीक है, अब है शिक्षक का अनुभव। आपने देखा होगा बहुत सारे शिक्षक क्या होते हैं, बहुत सारे शिक्षक, देखिए बहुत सारे टीचर्स शिक्षक होने के साथ साथ एक अच्छे विद्यार्थी भी होते हैं। वह जो कुछ भी विद्यार्थी को पढ़ाते हैं, जो कुछ भी समझाते हैं, पढ़ाते हैं, उससे क्या लेते हैं, अनुभव लेते हैं। क्या लेते हैं, अनुभव लेते हैं, एक एक्सपीरियंस भी लेते हैं। तो शिक्षक के पास अनुभव का होना बहुत जरूरी है। यदि विद्यार्थी के पास सॉरी शिक्षक के पास अनुभव होगा, माफ करना, देखिए सॉरी, शिक्षक के पास अनुभव होगा, बहुत अच्छा अनुभव होगा, तो उतने प्रभावी ढंग से पढ़ाएगा। और देखिए विद्यार्थी के हर सवाल का जवाब भी देगा। और देखिए यदि विद्यार्थी को कहीं पर समझ नहीं आ रहा है, कहीं पर भी कोई भी चीजें समझ नहीं आ रही है और शिक्षक अनुभवी है, तो शिक्षक देखकर ही समझ जाएगा कि अभी इसको समझ नहीं आया, अभी भी ये डाउट में है और बोल नहीं रहा है, तो शिक्षक क्या करेगा, फिर से समझाएगा। तो शिक्षक के पास अनुभव का होना बहुत जरूरी है। और अनुभव कैसे लेता है शिक्षक, पढ़ाने के साथ साथ, देखिए विद्यार्थियों को पढ़ाने के साथ साथ, स्टूडेंट्स को पढ़ाने के साथ साथ शिक्षक क्या करता है, अनुभव लेता है। ठीक है, उस अनुभव को गेन करता है। तो देखिए एक अच्छा शिक्षक क्या है, शिक्षक होने के साथ साथ क्या होता है, स्टूडेंट्स भी होता है, सीखता है, विद्यार्थी से भी सीखता है, स्टूडेंट से भी सीखता है। अब है विषय से संबंधित ज्ञान। अपने सब्जेक्ट में टीचर्स को, शिक्षक को बहुत अच्छा ज्ञान होना चाहिए, बहुत अच्छा ज्ञान होना चाहिए और एक अच्छी कमांड भी होनी चाहिए। ठीक है, यदि टीचर्स को अपने सब्जेक्ट में अच्छा ज्ञान नहीं है तो देखिए टीचर्स विद्यार्थी की जिज्ञासा को शांत नहीं कर पाएगा। ठीक है, दूसरी मैं एक बात और मेंशन यहाँ पर करना चाहता हूँ, विषय संबंधित ज्ञान। देखिए टीचर्स को अपने विषय में अच्छा ज्ञान होना चाहिए और दूसरा कि किसी भी सब्जेक्ट में अच्छा ज्ञान है तो उस विषय को अच्छे से पढ़ा पाएगा। और आपको मैं बता दूं, Geography का टीचर, Geography का स्टूडेंट संस्कृत नहीं पढ़ा पाएगा या पॉलिटिकल साइंस नहीं पढ़ा पाएगा, उतने बेहतर तरीके से नहीं पढ़ा पाएगा जितने बेहतर तरीके से, बेहतर ढंग से संस्कृत का टीचर संस्कृत का शिक्षक और पॉलिटिकल साइंस का शिक्षक पढ़ा पाएगा अपने विषय को। तो अपने विषय की अच्छी ज्ञान, मतलब अच्छा ज्ञान होना चाहिए, अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, अपने सब्जेक्ट की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए और अच्छा ज्ञान होना चाहिए। और लास्ट में शिक्षक का संप्रेषण क्षमता, यानी कि कम्युनिकेशन, जो टीचर्स का, शिक्षक का जो कम्युनिकेशन है, टीचर्स का जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? बहुत अच्छा। देखिए शिक्षक का जो संप्रेषण क्षमता है बहुत अच्छा होना चाहिए, विद्यार्थियों को समझ में आना चाहिए, विद्यार्थियों को समझ में आना चाहिए कि टीचर्स ने क्या पढ़ाया है। यदि मैं यहाँ पर देखिए किताबों, आपने देखा होगा बुक्स की लैंग्वेज कैसी होती है, आप सबने अच्छे से देख, अच्छे से पढ़ा है, देखा है। UGC NET exam paper first में जो टीचिंग एप्टीट्यूड है उसकी लैंग्वेज कितनी टफ है और आपको समझ में भी नहीं आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो नोट्स तैयार किए गए हैं इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखकर किया गया है, इन सभी बातों को ध्यान में रखकर नोट्स तैयार किया गया है। और मैं आपको जो समझा रहा हूँ, जो आपसे कम्युनिके-, कम्युनिकेट कर रहा हूँ, कम्युनिकेशन कर रहा हूँ, बहुत ही आसान और सरल भाषा में कर रहा हूँ। ऐसे ही शिक्षा का संप्रेषण भी कैसा होना चाहिए, बहुत ही सरल होना चाहिए और क्षमता भी बहुत वैसी होनी चाहिए, कैसी, आसान होनी चाहिए, जिससे विद्यार्थी समझ पाए, अच्छे से कम्युनिकेशन कर पाए। तो स्किल बहुत अच्छा होना चाहिए। यदि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं और टीचर वहाँ पे इंग्लिश में बोल रहे हैं और बच्चों को इंग्लिश नहीं आती है, तो ये कम्युनिकेशन क्या होगा, किसी काम का नहीं होगा। तो उसी लैंग्वेज में आपसे बात करनी चाहिए, विद्यार्थियों से बात करनी चाहिए जिस लैंग्वेज में विद्यार्थियों को समझ में आए, जो लैंग्वेज, जो भाषा विद्यार्थियों को समझ में आए, यानी कि स्टूडेंट्स को वह लैंग्वेज समझ में आए, ठीक है। अब है शिक्षक संबंधित अन्य कारक। शिक्षक संबंधित अन्य कारक, शिक्षक का व्यक्तित्व कैसा होना चाहिए? शिक्षक का व्यक्तित्व बहुत ही सरल होना चाहिए, बहुत ही उनका स्वभाव कैसा होना चाहिए, बहुत ही अच्छा होना चाहिए। शिक्षक का व्यक्तित्व बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। यहाँ पर आपने देखा होगा जो टीचर्स बहुत गुस्से होते हैं और मतलब बहुत ही गुस्से होते हैं, बहुत ही चिड़चिड़े रहते हैं, आपने देखा होगा विद्यार्थी उनसे सवाल पूछने में हिजिटेट होते हैं, झिझकते हैं, उनसे सवाल नहीं पूछ पाते हैं। तो शिक्षक का व्यक्तित्व कैसा होना चाहिए, बहुत ही सरल होना चाहिए, उनका स्वभाव बहुत ही सरल होना चाहिए। और शिक्षक का व्यवहार कैसा होना चाहिए विद्यार्थियों के साथ, बहुत ही अच्छा होना चाहिए, ठीक है। शिक्षक का व्यवहार भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। शिक्षक का व्यवहार भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है यहाँ पर विद्यार्थियों के साथ, ठीक है। पढ़ाते समय शिक्षक मतलब शिक्षक का जो व्यवहार है वो कैसा होना चाहिए, बहुत ही आसान होना चाहिए और जो उनका स्वभाव है, स्वभाव है, बिहेवियर है, वो बहुत ही सरल होना चाहिए, ठीक है। शिक्षक का व्यवहार क्या होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, ठीक है। व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। किसी भी शिक्षक को व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है दो बच्चे हैं या चार बच्चे हैं, दो चार यानी कि दो बच्चे हैं, एक बच्चे को बहुत अच्छे से समझ में आ गया और एक बच्चे को समझ में नहीं आया और वो बता नहीं रहा है कि मुझे समझ में नहीं आया। तो देखिए शिक्षक का व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। शिक्षक को चेहरे को देखकर ही शिक्षक समझ जाएगा कि दूसरे को अभी समझ नहीं आया है, ठीक है। या फिर तब भी अगर समझ नहीं आया, समझाने पर भी समझ नहीं आया तो टेस्ट लेते हैं, टेस्ट में मालूम हो जाता है कि कितना समझ में आया कितना नहीं आया। तो व्यक्तिगत भेदों का ज्ञान होना बहुत जरूरी है। और देखिए शिक्षक को एक अच्छा मनोवैज्ञानिक ज्ञान भी होना चाहिए, शिक्षक को साइकोलॉजिस्ट भी होना चाहिए, साइकोलॉजिस्ट नॉलेज भी होना बहुत जरूरी है। तो मनोवैज्ञानिक ज्ञान का होना बहुत जरूरी है जिससे शिक्षक समझ पाए विद्यार्थियों को कहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है, कहाँ पर उनको समस्या आ रही है और उस समस्या का निदान कर पाए, समस्या का समाधान कर पाए। तो देखिए मनोवैज्ञानिक ज्ञान होना बहुत जरूरी है। शिक्षण का शिक्षण विधि कैसा होना चाहिए? एक अच्छा होना चाहिए। शिक्षण का जो शिक्षण विधि विधि है, जो मेथड है, वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, प्रभावी होना चाहिए, जिससे विद्यार्थी समझ पाए, जिससे क्या हो, विद्यार्थी समझ पाए। देखिए मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, यदि मैं ऐसे ही पढ़ा लेता, बिना प्रेजेंटेशन का मैं आपको पढ़ा लेता यहाँ पर, तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आता, या आता तो फिर थोड़ा बहुत समझ में आता और ज़्यादा समझ में नहीं आता। तो इसीलिए शिक्षण का जो शिक्षण विधि है, जो मेथड है, किस मेथड से पढ़ा रहे हैं, किस मेथड से पढ़ा रहे हैं, किस मेथड से पढ़ा रहे हैं, वह सब कैसा होना चाहिए, प्रभावी होना चाहिए। शिक्षक का जो शिक्षण मेथड है, शिक्षण विधि है, वो कैसी होनी चाहिए, प्रभावी होनी चाहिए। अब है शिक्षण, शिक्षक का व्यक्तिगत समस्या। आपने देखा होगा यदि किसी टीचर की सैलरी ना आए, किसी टीचर की सैलरी ना आए तो क्या होगा, शिक्षक का पढ़ाने का मन नहीं करेगा, टीचर का क्लास में पढ़ाने का मन नहीं करेगा, कक्षा में पढ़ाने का मन नहीं करेगा। अब इस पर मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। हमारे स्कूल में एक बार क्या हुआ था, एक टीचर थे, उनकी सैलरी तीन महीने से नहीं आई थी। मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ और अपने स्कूल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, देखिए किसी स्कूल की बात कर रहा हूँ एग्जाम्पल के लिए। एक टीचर की तीन महीने से सैलरी नहीं आई थी और वहाँ पे पैनल चल रहे थे। पैनल का मतलब होता है एक टीम आती है, चेक करती है कि क्लास किस तरह से हो रही है। तो टीम आती है पीछे, स्टूडेंट्स के साथ सबसे पीछे बैठ जाती है, टीचर्स पढ़ा रहे थे। तो देखिए गंगा, टीचर्स पढ़ा रहे थे गंगा कहाँ से निकलती है और कहाँ पर खत्म हो जाती है। तो सर पढ़ा रहे थे वहां पे गंगा गंगा सागर से निकलती है और सागर में खत्म हो जाती है, सॉरी हिमालय में खत्म हो जाती है।
तो पीछे से जो पैनल में जो सर आए थे वो पीछे से क्या करने लगे, इस तरह से उन्होंने रिएक्ट किया कि आप गलत पढ़ा रहे हो, गंगा गंगा सागर से नहीं, नहीं निकलती है, मतलब ये रिएक्ट कर, रिएक्ट किया उन्होंने कि आप गलत पढ़ा रहे हैं। टीचर्स ने कहा कि देखिए बच्चों, गंगा गंगा सागर से निकलती है और हिमालय में समा जाती है। फिर से जो पैनल में आए हुए सर थे उन्होंने फिर से किया, फिर सर गुस्सा हो गए। सर ने कहा कि आप गलत पढ़ा रहे हैं बच्चों को, गंगा तो कहाँ से निकलती है, हिमालय से निकलती है, और हिमालय से नहीं मतलब गंगा निकलती है। दो नदियों का संगम है, अलकनंदा और भागीरथी, और जो उत्तराखंड में जो देवप्रयाग है वहां पर उनका संगम है, वहां से गंगा बनती है। तब जाके टीचर ने कहा सर मेरी तीन महीने से सैलरी नहीं आई, और जब तक मेरी सैलरी नहीं आई तब तक गंगा गंगा सागर से ही निकलेगी और हिमालय में समा जाएगी। तो बच्चे वहां पर हंसने लग गए। फिर जो पैनल पैनल के सर थे वो चुपचाप वहां से निकल गए। फिर उनकी अलग से मीटिंग हुई। तो देखिए टीचर्स की यदि शिक्षक की सैलरी ना मिले तो शिक्षक क्या होगा, मेंटलिटी डिस्टर्ब होगा, ठीक है, मेंटलिटी डिस्टर्ब होगा। रूम का रेंट देना होता है, खाने पीने की चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें देख, देखनी होती है टीचर्स को। तो देख, देखिए शिक्षक की व्यक्तिगत समस्याएं नहीं होनी चाहिए। यदि व्यक्तिगत समस्याएं होगी, व्यक्तिगत मतलब पर्सनल मैटर होगा शिक्षक का, पर्सनल प्रॉब्लम होगी, तो शिक्षक उतने प्रभावी ढंग से नहीं पढ़ा पाएंगे, ठीक है। अब है शिक्षण सहायक सामग्री। देखिए शिक्षण सहायक सामग्री यानी कि एक प्रभावी शिक्षण के लिए क्या क्या सामग्री की आवश्यकता होती है। तो शिक्षण सामग्री कितना सरल और एवं रुचिकर है, कहने का मतलब है जो शिक्षण सहायक सामग्री है कितना इंटरेस्टेड है। आपने देखा होगा अब स्कूल में क्या होता है, आज के स्कूल में, अब के स्कूल में क्या होता है, वहां पर स्मार्ट क्लासेस दी जाती है बच्चों को। स्मार्ट, वहां पे स्मार्ट बोर्ड होता है और देखिए प्रेजेंटेशन में पीपीटी में वहां पर पढ़ाया जाता है, और देखा होगा गेम्स वहां पर दिखाया जाता है, गेम्स वहां पर सिखाया जाता है कि किस तरह से हम ऑनलाइन गेम्स खेलते हैं। यह सारा कुछ अब स्मार्ट क्लासेस में होने लगा है। तो कितना इंटरेस्टेड तरीके से पढ़ाते हैं वहां पर। यदि पहले क्या होता था, ब्लैक बोर्ड होता था और चौक होता था, व्हाइट चौक होता था, उससे पढ़ाया जाता था। और वह वो जो ब्लैक बोर्ड और जो चौक होता था, व्हाइट चौक, वो इतना इंटरेस्टिंग नहीं होता था, उसमें बच्चे इतने इंटरेस्ट नहीं लेते थे। लेकिन स्मार्ट बोर्ड में क्या करते हैं बच्चे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं और बहुत ही ज़्यादा मतलब सरल भी होता है और इंटरेस्टेड भी होता है, मतलब स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं और बहुत ही ज़्यादा मतलब एक कलरफुल देखने के लिए मिलता है और स्मार्ट पेन से टीचर्स वहाँ पर पढ़ाते हैं तो क्या होता है, इंटरेस्टेड होता है। तो शिक्षण सहायक सामग्री में वो सारी चीज़ें जो स्टूडेंट्स को इंटरेस्टेड बनाती है, रुचिकार बनाती है, वो सारी चीज़ें यूज की जाती हैं। अब है सिलेबस की प्रकृति। जो आपका पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, उसकी प्रकृति, उसका स्वरूप कैसे होना चाहिए, ठीक है, उसका स्वरूप कैसे होना चाहिए।
उसका स्वरूप कैसा होना चाहिए? बहुत ही सरल होना चाहिए। और देखिए जो सिलेबस होता है कितने भी पेजों का हो, आपने देखा होगा स्कूल में जो सिलेबस होता है बहुत ही कम पेजों का होता है, दस बारह पेजों का सिलेबस होता है। तो उसकी प्रकृति कैसी होनी चाहिए? बहुत ही सरल होनी चाहिए, उसका स्वरूप बहुत ही छोटा होना चाहिए, बड़ा नहीं होना चाहिए। यदि बड़ा होगा तो बच्चे सिलेबस को देख के ही पढ़ने पढ़ने से डरेंगे, वो सोचेंगे सर इतना बड़े सिलेबस को कैसे कवर करेंगे। तो इसीलिए टीचर्स क्या करते हैं, सिलेबस को बहुत ही आसान बनाते हैं, उसका स्वरूप भी बहुत छोटा रखते हैं। और सिलेबस का क्रम कैसा होता है? सिलेबस का क्रम किस क्रम में है? देखिए सिलेबस का क्रम एक के बाद दूसरा टॉपिक आता है, दूसरे के बाद तीसरा टॉपिक, लेकिन जो फर्स्ट टॉपिक होगा दूसरे से रिलेटेड होगा। कहने का मतलब जो फर्स्ट टॉपिक है, जो दूसरा टॉपिक है, दूसरा टॉपिक फर्स्ट टॉपिक से रिलेटेड होगा और तीसरा टॉपिक दूसरे से रिलेटेड होगा। ठीक है, तो क्रम कैसा होना चाहिए? क्रम कैसा होना चाहिए? एक मिनट जस्ट ओके, क्रम कैसा होना चाहिए? एक के बाद दूसरा, सीक्वेंस से सिलेबस होना चाहिए। कक्षा में प्रौद्योगिकी का उपयोग होना चाहिए। कक्षा में कैसा उपयोग होना चाहिए? टेक्नोलॉजी का उपयोग होना चाहिए, प्रौद्योगिकी का उपयोग होना चाहिए, प्रौद्योगिकी का उपयोग होना चाहिए कक्षा में। कहने का मतलब यह है कि क्लास में, कक्षा में टेक्नोलॉजी का उपयोग होना चाहिए, स्मार्ट बोर्ड का उपयोग होना चाहिए, लाइट होना चाहिए क्लास में, ठीक है, स्मार्ट बोर्ड का उपयोग होना चाहिए जिससे बच्चे क्या हो, इंटरेस्टेड हो। ठीक है, अच्छी पुस्तकालय की उपलब्धता, देखिए अच्छी लाइब्रेरी होना बहुत जरूरी है। यदि वहां पर विद्यार्थी अपने पुस्तकालय में जाता है और उसकी काम की बुक ना मिले, उसकी सिलेबस की बुक ना मिले, तो वो लाइब्रेरी अच्छी नहीं होगी, उस लाइब्रेरी को हम अच्छी लाइब्रेरी नहीं कहेंगे। ठीक है, अच्छा पुस्तकालय होना बहुत जरूरी है। ठीक है, अच्छा पुस्तकालय, अच्छे एक अच्छा पुस्तकालय की उपलब्धता स्कूल या विद्यालय में होना बहुत जरूरी है। और नवीन किताब, देखिए नवीनतम किताब और अन्य शिक्षण सामग्री की उपलब्धता होनी चाहिए। कहने का मतलब नई नई किताबें होनी चाहिए और अन्य शिक्षण सामग्री उपलब्ध होनी चाहिए जो जो टीचर्स को जरूरत होती है। ठीक है, इतना समझ में आ गया ना। अब है शिक्षण विधि। शिक्षण विधि तो जिस ढंग से शिक्षक, जिस ढंग से जिस ढंग से शिक्षक शिक्षार्थी को ज्ञान प्रदान करता है उसे क्या कहते हैं? शिक्षण कहते हैं। शिक्षण विधि में क्या होता है? जिस ढंग से शिक्षक टीचर्स स्टूडेंट्स को, विद्यार्थी को, शिक्षार्थी को ज्ञान प्रदान करता है उसे क्या कहते हैं? शिक्षण कहते हैं। और इसमें औपचारिक, देखिए इसमें औपचारिकता की मात्रा क्या होती है? अधिक होती है। औपचारिक, औपचारिक, सॉरी गाइस, औपचारिकता का मतलब होता है, देखिए औपचारिकता का मतलब होता है सब्जेक्टिव। इसमें सब्जेक्टिव बातें ज़्यादा होती हैं। आपके विषय से संबंधित टीचर्स पढ़ाएंगे, कुछ भी नहीं पढ़ाएंगे। देखिए Geography के टीचर्स हैं तो जाहिर सी बात है Geography ही पढ़ाएंगे, अन्य सब्जेक्ट नहीं पढ़ाएंगे। तो इसमें औपचार औपचारिकता की मात्रा औपचारिकता की मात्रा अधिक होती है। मुझसे बार बार ये शब्द बोला भी नहीं जा रहा है, औपचारिकता। तो देखिए इसमें औपचारिकता की मात्रा अधिक होती है, यानी कि सब्जेक्टिव चीज़ें ज़्यादा होती हैं, सब्जेक्टिव बातें होती है, ठीक है। और इसमें क्या क्या विधि अपनाई जाती है? व्याख्यान विधि अपनाई जाती है। कौन सी विधि? व्याख्यान विधि इसमें अपनाई जाती है, ठीक है। व्याख्यान विधि इसमें अपनाई जाती है। उच्च कक्षा के लिए देखिए, जो हायर एजुकेशन में आप ग्रेजुएशन में होंगे, हायर एजुकेशन में होंगे, उच्च कक्षा में क्या होता है, लेक्चर मेथड यूज किया जाता है। कौन सा मेथड यूज किया जाता है? लेक्चर मेथड इसमें यूज किया जाता है, व्याख्यान विधि, ठीक है। अब है प्रदर्शन विधि, यानी कि डायग्राम विधि। डायग्राम विद्यार्थियों को दिखाया जाता है। बहुत सारी चीजें आपको समझ में नहीं, समझ में नहीं आती है, जैसा कि मैप। Geography में आपको मैप समझ में नहीं आता होगा, I know, मैं समझ सकता हूँ, मैं भी, मैंने भी Geography पढ़ी है। तो Geography में क्या होता है, मैप को दिखा दिखा कर आपको समझाया जाता है कि कहाँ पर पठार है, कहाँ पर ग्रास है, यानी कि सबसे ज़्यादा घास कहाँ पर होता है, कौन सी नदी कहाँ पर है, ये सारा कुछ आपको मैप मैप में दिखाया जाता है, ठीक है। मैप पर आपको दिखाया जाता है। ऐसी डायग्राम आपको विद्यार्थियों को दिखाया जाता है। जो प्रदर्शन विधि होती है, ये प्राइमरी के जो स्टूडेंट्स होते हैं जिनको व्याख्यान विधि समझ नहीं आता, यानी कि जो स्कूल्स में पढ़ते हैं उनको डायग्राम यानी कि प्रदर्शन विधि से पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है। अब है पाठ्य पुस्तक, ठीक है, पाठ्य पुस्तक विधि। इस विधि में पाठ्य पुस्तक से शिक्षण किया जाता है। जैसा कि आप नेट के लिए, पेपर फर्स्ट के लिए बुक्स पढ़ते हैं, बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं, मैं, मैंने देखा है। तो पाठ्य पुस्तक विधि यानी कि इस मेथड में क्या होता है, आप अपनी बुक से शिक्षा ग्रहण करते हैं, ठीक है। UGC NET exam के लिए पेपर फर्स्ट को आप पढ़ते हैं बुक से, तो देखिए ये क्या है, एक पाठ्य पुस्तक विधि है, ठीक है। अब है ऐतिहासिक विधि। क्या है? ऐतिहासिक विधि। इस विधि में, ऐतिहासिक विधि, इस विधि में प्रत्येक तथ्य इतिहास से जुड़े होते हैं। जो ऐतिहासिक विधि होती है वो प्रत्येक तथ्य होते हैं, जो फैक्ट होते हैं, किससे जुड़े हुए, किससे जुड़े हुए रहते हैं, इतिहास से, हिस्ट्री से जुड़े हुए रहते हैं। कहते हैं ना हिस्टोरिकल है वो, वो क्या है, एक हिस्टोरिक, हिस्टोरिकल है। कहीं पर कोई स्टैचू या मूर्ति मिलती है उसे क्या कहा जाता है, हिस्टोरिकल है, यानी कि ऐतिहासिक है वो, ठीक है। और कुछ चीज़ों को ऐतिहासिक बनाया जाता है, ठीक है। जैसे ताजमहल क्या है, ऐतिहासिक है। तो ऐतिहासिक विधि, इस विधि में प्रत्येक तथ्य इतिहास से जुड़े हुए रहते हैं। अब है आगमन विधि। गाइस देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है आगमन विधि। वैसे जितना कुछ आपको सारा कुछ पढ़ाया जा रहा है सारा इंपॉर्टेंट है। यदि आपने अच्छे से समझ लिया, सारा कुछ अच्छे से पढ़ लिया, तो आप क्वेश्चंस को अच्छे से डील कर पाओगे। अब है आगमन विधि।
देखिए आगमन विधि में क्या होता है, शिक्षक क्या करता है, विशिष्ट से सामान्य की तरफ बढ़ता है। क्या करता है, विशिष्ट से सामान्य की तरफ बढ़ता है। कोई भी कॉम्प्लिकेटेड, यानी कि जो भी कॉम्प्लिकेटेड चीजें हैं, जो मतलब बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, वहां से क्या करता है, नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ता है, यानी कि सामान्य की तरफ बढ़ता है। किसमें है, आगमन विधि। एक डिटेक्टिव और इंडक्टिव, इंडक्टिव और सॉरी डिटेक्टिव और इंडक्टिव होता है ये, ठीक है। तो ये क्या है, आगमन विधि। इसको क्या कहा जाता है, आगमन विधि। इसमें क्या होता है, शिक्षक क्या करता है, विशिष्ट से सामान्य की तरफ जाता है। और देखिए निगमन विधि में क्या होता है, सामान्य से विशिष्ट की तरफ, यानी कि सरल से आसान से, यानी कि सरल से या आसान से कठिन की तरफ, ठीक है, सरल से कठिन की तरफ। और देखिए ये सरल से कठिन की तरफ क्या है, कौन सा विधि है, निगमन विधि। और कठिन से सरल की तरफ क्या है, आगमन विधि। और देखिए सरल से कठिन की तरफ निगमन विधि। इसे इंडक्टिव मेथड और डिडक्टिव मेथड कहा जाता है, ठीक है। इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। अब है संस्थागत सुविधाएं। संस्थागत सुविधाएं, देखिए संस्थागत सुविधाएं क्या क्या होनी चाहिए। वर्तमान में सरकार व संस्थाएं ऑनलाइन शिक्षण सामग्री को, गाइस मेरा पेन है जो सही से नहीं चल रहा है, पता नहीं क्यों सही से नहीं चल रहा है पेन। देखिए वर्तमान में सरकार और संस्थाएं, वर्तमान में सरकार और संस्थाएं ऑनलाइन शिक्षण पर अधिक जोर दे रही है, ऑनलाइन ऑनलाइन शिक्षण सामग्री को बढ़ावा दे रहे हैं, यानी कि ऑनलाइन शिक्षण सामग्री पर अधिक जोर दे रही है वर्तमान सरकार कि ऑनलाइन पढ़ाई कीजिए। जैसा कि आप यहाँ पर ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो ये क्या है, ऑनलाइन शिक्षण है। इस पर सरकार ने बहुत ज़्यादा जोर दिया हुआ है, ठीक है, जिससे देश, अभी आगे चलकर मैं आपको पढ़ाऊंगा कि ऑनलाइन पे सरकार ने किस तरह से कौन कौन सी योजनाएं चलाई हैं, जैसे कि स्वयं हो गया, मोक हो गया, स्वयं प्रभा हो गया, बहुत सारी चीज़ें हैं। आगे आपको बहुत सारी चीज़ें डीपली पढ़ाई जाएंगी। तो देखिए जिससे जिससे देश के, पेन सही से नहीं चल रहा, पता नहीं क्यों, जिससे देश के दूर किसी गांव में रहने वाला शिक्षार्थी भी लाभान्वित हो रहा हो हो रहा है, ठीक है। तो ऑनलाइन शिक्षण पर जोर क्यों दिया गया? जहां पर दूर जिस गांव में स्कूल की स्कूल नहीं है, जहां पर कोचिंग की फैसिलिटीज नहीं है, जहां पर बुक्स बच्चे नहीं खरीद पा रहे हैं, वो बच्चे भी पढ़ पाए, एक अच्छा अच्छा मतलब एजुकेशन ले पाए। इसीलिए सरकार ने ऑनलाइन शिक्षण पर, ऑनलाइन एजुकेशन पर सबसे सबसे ज़्यादा फोकस किया हुआ है, ठीक है, जिससे देश के दूर किसी गांव में रहने वाला जो शिक्षार्थी है, विद्यार्थी है, वो भी लाभान्वित लाभान्वित हो रहा है, यानी कि लाभ ले सके।
ठीक है, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे गांव हैं इस हमारे देश में, बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहां पर अच्छी शिक्षा, कहने का मतलब है स्कूल बहुत दूर हैं और टीचर्स नहीं हैं। कोई बच्चा यदि नेट के लिए पढ़ना चाहता है और वहाँ पे टीचर्स ही नहीं है, Geography सब्जेक्ट का या पेपर फर्स्ट का कोई टीचर्स वहाँ पर है ही नहीं, तो बच्चे कैसे पढ़ेंगे? जाहिर सी बात है ऑनलाइन पढ़ेंगे। इसीलिए सरकार ने ऑनलाइन एजुकेशन पे ज़्यादा फोकस किया हुआ है। ठीक है, संस्थाएं शिक्षार्थी की मानसिक, सा, सामाजिक कौशल आदि विकासों के लिए जिम्मेदार होती हैं। कोई भी संस्था हो, जिस संस्था में आप शिक्षा ग्रहण करते हैं तो उस संस्था की क्या है, जिम्मेदारी होती है आपका जो मानसिक, सामाजिक और कौशल कौशल का विकास करना। ठीक है, उस संस्था की जिम्मेदारी है कि शिक्षार्थी की मानसिक, सामाजिक और कौशल का विकास करना, जो इसके लिए जो इसके लिए समय समय पर समय समय पर जांच व उचित उचित प्रबंधन कर उसका उचित परिणाम देती है। जो समय समय पर जांच करता है, यानी कि आपके टेस्ट लेता है, उचित प्रबंधन कर उसका उचित परिणाम दे, देती है। ठीक है, जहां पर आपको समस्या आती है उस समस्या का समाधान करती है, निदान करती है, उचित प्रबंधन करती है और फिर लास्ट में जब आप कंप्लीट कर लेते हैं अपनी पढ़ाई तो आपको क्या मिलता है, उचित परिणाम मिलता है। ठीक है, अब है शैक्षिक वातावरण। क्या है शैक्षिक वातावरण? देखिए शैक्षिक वातावरण, इसमें क्या होता है, शैक्षिक वातावरण से शैक्षिक शैक्षिक वातावरण से तात्पर्य उन सभी व्यवस्थाओं और स्थितियों से स्थितियों से है, उन सभी व्यवस्थाओं और स्थितियों से है जो शैक्षिक कार्यों को लागू करते समय प्रभावी रहती है। देखिए शैक्षिक वातावरण से तात्पर्य है आपकी क्लास में वह सारी व्यवस्थाएं की जाती है जिससे क्लास क्या हो, प्रभावी हो। टीचर्स क्या करे, यानी कि जब भी आपको पढ़ाए, जब भी शैक्षिक कार्य करे तो क्या हो, प्रभावी तरीके से पढ़ाए। ठीक है, शैक्षिक वातावरण के लिए यह भी महत्वपूर्ण है कि शिक्षा के विकास में मानवीय विकास के मानवीय विकास के मानवीय विकास के पहलू को प्राथमिकता दी जानी चाहिए, अर्थात मानवीय मूल्यों को गौण नहीं माना जाना चाहिए। कहने का मतलब है शैक्षिक वातावरण के लिए शैक्षिक वातावरण के लिए महत्वपूर्ण है कि शिक्षा के विकास में शिक्षा के विकास में मानवीय विकास के पहलू को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। अब यहाँ पर मानवीय विकास के पहलू से जो तात्पर्य है, जो अर्थ है कि आपका सर्वांगीण विकास, आपका मानसिक विकास, आपका शारीरिक विकास, ठीक है, आपका संवेगात्मक विकास, इन सभी को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। ठीक है, मानवीय मूल्यों को गौण नहीं मानना चाहिए, यानी कि जो मानवीय मूल्य हैं उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए। आपका मानसिक विकास, आपका शारीरिक विकास, आपका जो संवेगात्मक विकास है, ठीक है, आपको जो शिक्षक शिक्षा दे रहा है, शिक्षा आपको पढ़ा रहा है, तो आपको कितना समझ में आ रहा है, इन सभी चीज़ों को मतलब इग्नोर नहीं किया जा सकता। इन सभी को, इन सभी मानवीय मूल्यों को गौण नहीं माना जाना चाहिए। ठीक है, इतना समझ में आ गया? जल्दी से बताइए, समझ में आ गया ना ये सारा कुछ आपको? ओके, तो ठीक है गाइज, आज की क्लास यहीं तक। देखिए गाइज, आपको इस क्लास की पीडीएफ Telegram channel पर मिल जाएगा। देखिए Telegram channel को आपने कहां से ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है। यदि आपको तब भी Telegram channel नहीं मिलता है तो इस WhatsApp नंबर को सेव कर लीजिए, इसके प्रोफाइल में जाइए, WhatsApp के प्रोफाइल में जाइए, आपको Telegram channel मिल जाएगा। वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, आपको कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगी। फेसबुक पेज को आप लाइक कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। सो गाइस, आज की क्लास यहीं तक।